हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जून मंथ में Realme ने बहुत सारे फोन्स में अपडेट रिलीज किया है और बहुत सारी सिस्टम ऐप्स के अपडेट्स भी देखने को मिले हैं। आज है 30 जून और आज हम बात करेंगे कि पूरे जून मंथ में Realme ने 1 जून से लेकर के 30 जून तक किस किस फोन में ऑफिशियली Software Update रिलीज किया है और किस किस सिस्टम ऐप्स के अपडेट देखने को मिले। पूरी लिस्ट आपको बताने वाला हूं और Android 14 के कुछ अपडेट्स आपको जून मंथ में देखने को मिले हैं एंड realme UI 5.0 का अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो ये सब चीजें आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी। पहली बार चैनल के बाद चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक करो। बाकी अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि उनको भी अपने फोन की अपडेट के बारे में पता चल जाए और अपकमिंग कौन सा अपडेट आने वाला है उसके बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपडेट की बात करें तो अपडेट की जितनी भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो आप लोग Realme की Software Update वेबसाइट पर जाकर के चेक कर सकते हो। आपको यहाँ पर Realme के कुछ फोन्स की अपडेट की इन्फॉर्मेशन तो मिल जाएगी, लेकिन सभी फोन की नहीं मिलेगी। बाकी और भी काफी सारी दिक्कतें आपको इस वेबसाइट के ऊपर मिलती हैं जिनके बारे में मैंने आपको पहले बताया है। तो हम सीधा बात करते हैं ऑफिशियल सोर्स के बारे में, जहां पर आपको अपडेट की जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहले मिलती है और ऑफिशियल सोर्स रहा Realme कम्युनिटी। तो ये रहे Realme कम्युनिटी के ऑफिशियल एडमिनिस्ट्रेटर अक्षय, जो अपडेट्स के बारे में जो ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है वो सबसे पहले रिलीज करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टेबल अपडेट्स की बात करेंगे। तो स्टेबल अपडेट्स में Realme Pad X, Realme 10 Pro Plus 5G, Realme 9 5G Speed Edition, Realme GT Master Edition and Realme GT 2, इन सभी फोन्स में Realme ने जून मंथ का जो स्टेबल अपडेट है वो ऑफिशियली रिलीज कर दिया। एंड सब अपडेट के जो मैनुअल लिंक है वो आपको मेरे Telegram Channel के ऊपर मिल जाएंगे और Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसी के साथ Realme GT 5G, Realme 10, Realme GT Neo 3, Realme GT Neo 3 150 watt and Realme 11 Pro 5G and Realme 11 Pro Plus 5G, इन सभी फोन्स में भी आप लोगों को जून मंथ के जो स्टेबल Software अपडेट्स हैं वो Realme ने रिलीज कर दिए हैं। इसी के साथ Realme 8s 5G, Realme 9 5G, Realme C55 and Realme 11 Pro Plus 5G and Realme 11 Pro 5G। अब आप लोग बोलोगे भाई Realme 11 Pro Plus and Realme 11 Pro का नाम दो दो बार क्यों लिया, तो भाई इन फोन्स में जून मंथ में दो दो अपडेट्स देखने को मिले एंड इन्हीं फोन्स के अंदर Realme ने अभी तक जो स्टेबल अपडेट्स हैं जून मंथ के वो रिलीज किए हैं। तो चलो अब हम बीटा अपडेट्स की बात करते हैं। इसके साथ Realme 9i में भी आपको जून मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल गया है and Realme C33, Realme C35 and Realme Narzo 50A Prime, इन तीनों फोन में भी आप लोगों को बीटा अपडेट्स यानी कि Android 13 के अर्ली एक्सेस Realme ने जून मंथ में रिलीज किया है। सब अपडेट्स के जो मैनुअल लिंक है वो आपको मेरे Telegram Channel पर मिल जाएंगे। बीटा अपडेट के सेक्शन में बहुत ही कम डिवाइसेस में अपडेट मिले हैं। Realme Narzo 50 में आपको realme UI 4.0 Android 13 के ओपन बीटा के अपडेट मिले हैं एंड Realme C25 में भी आप लोगों को Android 13 और realme UI 4.0 के ओपन बीटा के अपडेट मिले हैं।
इसी के साथ Realme 8 4G में आपको Android 13 के अर्ली एक्सेस के अपडेट Realme ने जून मंथ में रिलीज किए हैं एंड Realme 8 लास्ट फोन था जिसमें आपको Android 13 का अपडेट मिलना है। वेल, ये तो बात हो गई सॉफ्टवेयर अपडेट्स के बारे में कि 1 जून से लेकर के 30 जून तक Realme ने किस किस फोन में अपडेट रिलीज किए हैं। अब मेन बात आती है सिस्टम ऐप्स को लेकर, क्योंकि इनको अपडेट करना भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड सिस्टम ऐप्स के जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको सबसे पहले Realme system apps update इस Telegram Channel पर मिलेंगे एंड इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ओपन करने का फाइल का सेक्शन ओपन करोगे, यहाँ पर सभी फोन्स के अपडेट की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि फोन मैनेजर का नया अपडेट आया है, वॉलपेपर का नया अपडेट आया है, ईमेल का नया अपडेट आया है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, कॉलिंग का, नोटिफिकेशन सेंटर, सिस्टम लॉन्चर और Android 14 की जो सिस्टम ऐप्स के अपडेट हैं वो भी मैंने यहाँ पर शेयर कर दिए हैं, तो उनको भी आप लोग चेक कर लेना। अगर आपके फोन में ट्राई करें तो अच्छी बात है, ना करें तो आप लोग उनको अनइंस्टॉल के वापस से ओल्ड के ऊपर आ सकते हो। और भी काफी सारी सिस्टम ऐप्स के अपडेट आए हैं, आप लोग जितना स्क्रॉल करोगे सभी सिस्टम ऐप्स के अपडेट आपको यहां पर देखने को मिलते रहेंगे। इस चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और ये ऑफिशियल चैनल है, तो मेक श्योर आप लोगों ने इसको जाकर के ज्वाइन कर लिया होगा। एंड मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Video पसंद आए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।